हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूव यूर नॉलेज में आप सभी का श्वागत है फ्रेंड्स आज में कुहणा भी सब्जी की रेश्पी लेकर आए हूँ कहीं कहीं पे इसे कुहणा कहीं सीता फल कहीं भोपला कहीं कद्दू यानि की इंग्लिस में इसे प खा सकते हैं ये खटी मिखी तीखी चटपटी सब्जी आप सभी को पसंद आएगा तो चलिए हम फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं कि पॉम्किन की सब्जी बनाने के लिए हमने एक किलो पॉम्किन लिया है यानि कि कुहणा हम हर एश्टेट को बताएंगे जिससे कि इसे सीख सके यह अपना गाउं का देशी सब्जी है इसे सभी बच्चे को बनाना आना चाहिए तो हम कट्व को काटेंगे कैसे नाइफ की मदद से ऐसे इसके पतले-पतले कर लेंगे क्योंकि अभी के बच्चे यह सब नहीं जान पाते हैं तो मैं डिटेस्ट में दिखा र आप देख सकते हैं आसानी से छील जा रहा है तो यह हुआ अपना पॉम्किन जिसे हमने काटके छील लिया यह बीस वाले पाट को भी हम निकाल देंगे तो आप देख सकते हैं हमने पॉम्किन को अच्छे से छील लिया है एक कोहड़ा एक्तम ताजी होनी चाहिए पकी होनी चाहिए तो सब्ची का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है ऐसे ही हम सभी कद्दू को छील लेंगे तो आप देख सकते हैं हमने सभी कोहड़ा को छील लिया है इसका पानी शुब गया है अब हम इसका कटिंग बताएंगे तो इसके पीसेस बहुत पतले-पतले होने चाहिए आप देख सकते हैं बस ऐसे ही काटना है अगर चौरी पीसेस है तो इसमें हम दो कट लगा देंगे और फिर इसको ऐसे काटेंगे तो ऐसी ही हम सभी कद्दू को ऐसे कट लगाएंगे और चाकू से काट लेंगे तो चलिए हम सभी कद्दू काटके आपको दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पे हमने सभी कद्दू को बड़ी बड़ी काट लगता है एक बड़ी से आप इसकी पीसेस देख लीजिए तो लिए हम गयस के तरफ चलते हैं गयस पे हमने कडाहि ले लिया है इसमें हम एक चमच तेल डालेंगे तेल आप कोई भी ले सकते हैं मस्टरड का हो सन फ्लावर हो कडाही में हमने एक बड़ा चमच तेल डाल लिया है तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे फोरन तो यहाँ पे फोरन में हमने डिया है मेथी, मस्टर्ड सेल, शौफ, पेजपत्ती, लाल मिर्च, प्लॉजी, आजवाईन, जीरा इन सारे मसाले का फ्लेवर कड़ू यानि कि भोफले की सब्जी में बहुत ही सुन्दर आता है तो हम इसे तेल में एक साथ डाल देंगे और बिल्कुल श्लो फ्लेम पे हम इसे तड़कने देंगे जिससे सारे फ्लेवर अपना तेल में आ जाए तो हम एकदम श्रोफ रीम भी इसे तड़काएंगे ये भी एश्टे बहुत ही ज़रूरी होता है भोपलाती सब्जी में आप देख सकते हैं अपने फोड़न से हलका हलका सटकने की आवाज आने लगी है और इसका कलर भी देख के आप आप साम सकते हैं कि अपनी फोड़न तयार हो चुकी है इसे ज़्यादा जलाना नहीं है जश्ट इसका फ्लेवर हमें तेल में निकालने लिए श्रोफने पे बुनना पड़ता है अब हम लास में डालेंगे इसमें वान फोड़ जमब स्खींग डालने के बाद तुरंद हम इसमें डालेंगे 4-5 लहसन की तली जोके हमने स्खील के सोबेशों के काट रखे हैं एक मेरियम साइज प्याज को हमें इस खींगे बारिश बारिश काट लिया है और साथ में हम डालेंगे 2-3 हरी मिक्ट इन सारे इंडियेंज को हम अधियां फ्लेम पे खलकासा ब्राउन होने कर पूनेंगे तो आप देख सकते हैं अपनी प्याल लेक्ट चुन में अच्छे से गल चुकी है कलर भी सेंग हो गया है अब हम यहाँ पे डालेंगे अपना पॉम्किन जिसे हमने काट के रख लिया था अब हम फ्लेम को तेज करेंगे और पॉम्किन को अच्छे से पकाएंगे अब देख सकते हैं पॉरण के साथ अपना फुग डाली प्चा हो इतना सुन्दर लग रहा है इसका स्वार को बनने के बार ही पतार करेगा अब यहाँ के हम कुछ मसाला एड़ करेंगे तो यहाँ के हम वर फोट चमस हली पॉडर डाल देंगे एक चमस हम लाल मिट पॉडर डालेंगे एक चमस हम रहना पॉडर डालेंगे और अपना फुगरा गले इसके लिए हम साथ में नमक डालेंगे तो ध्यां से नमक डालेंगे क्योंकि यह गल्ले के बात इस्ती क्वांटिटी बहुत कम हो जाएगी तो हम यहाँ समज के नमक डालेंगे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आप देख सकते हैं अपनी मर्शाला भी पुगरा के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है अब हम लीट से कभर करके इसे मेडियम ख्लेम पे चलाते हुए 20 मिनन तर पगाएंगे आप देख सकते हैं काफी हट तक अपना कुभरा गल चुका है यानि कि अगर ताजी कुभरा हो तो इसमें हमें अलग से पानी डालने की जरूरत नहीं होती है इसमें इतना पढयाफ्त पानी रगता है जिसके कि यह अच्छे से तक सकी अगर कुभरा शुकरा जैसा हो तो आप इसमें एक कुभरा पानी डालके पकाईए तक अच्छे से पकना चाहिए एक कुभरा को मैं इसके लिखाती हूँ आप देख सकते हैं बिल्कुल गल चुका है तो ऐसे पका होना चाहिए अब यहां पर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच गुड़ गुड़ से यह बहुत ही अच्छा मीठा मीठा क्यार होता है गुड़ डालते हैं हम अपरी सब्जी को अच्छे से चलाएंगे जिसके की गुड़ अच्छे से सब्जी में मीठा हो जाएं तो हम सलाती हुएंगे इसे काफी हद तक यह मैश हो जाता है ऐसे बंग इसे मैट पेहवे सला लेंगे हमने सब्जी ने गुड़ को अच्छे से मीठा है आप देख सकते हैं सब्जी अपना बिल्कुल पिखल चुका है अब इस एस पेह ते हम जालेंगे अम्शुर पॉडर जो यहां पे हम एक तमस्ट पॉडर डाल रहे हैं इससे सब्जी में खटी, मीठी, तीखी बकुत एक बढ़िया तेस जाता है अम्शुर डालने के बाद हम इसे भी खलाते हुए 3-4 मिन तक पका लेंगे अब हमें कभर नहीं करना है क्योंकि यह काफी पानी खोल चुका है अम्शुर पॉडर डालने के बाद हम यहां के 3-4 मिन तक अपनी सब्जी को चुडाते हुए पका लिया है आप देख सकते हैं इसका पानी काफी हद तक शुक शुका है अगर आपको इससे भी घ्राई बनाना है तो थोड़ा और पकाईए लेकिन ऐती ही लगपटी सब्जी पूरी पराते से खाने के लिए बहुत ही मज़़ार लगती है तो हम यहाँ पे फ्लेम को आउफ पर ले रहे हैं और तरही इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखा देते हैं तो यहाँ पे हम एक सर्विंग कडाहे लिए हैं इसमें इसे सर्व करेंगे तो फ्रेंट्स आप में देख लिया पॉम्किन की सब्जी बनाना कितना आसान है और यह पूरी पड़ाठे रोटी चपाती से खाएं खाने में बहुत ही मज़़दार लगता है खटी, मीठी, तीखी, सब्जी फ्रेंट्स इस रेश्पी को आप दुरूर प्राई कीजिए आपके खटी फेवरिट सब्जी बन जाएगी और मेरे सैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शियर जरूर कीजिए अपना कॉमेंट जरूर लिखिए जिसे हमें आगे रेश्पी डालने में मज़ा आए धन्यवाद